Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत ही यूज़फुल किचन टिप्स लेकर। आज की हमारी टिप्स बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली हैं, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए आज की पहली टिप शुरू कर लेते हैं। आज की मेरी पहली टिप है पीलर को लेकर। पीलर जब हमारा ख़राब हो जाता है और इससे हम अब कोई भी चीज़ छीलते हैं तो वो छिलती नहीं है, तो उस टाइम पर इसकी धार तेज़ करने के लिए बहुत ही ईजी ट्रिक है। जैसे हम चाकू वगैरह की धार लगाते हैं वैसे ही आपको कप से लगानी है, लेकिन आपको लगाना है एक तरफ से नीचे की तरफ है और एक तरफ से ऊपर की तरफ है। दोनों तरफ से रब मत कीजिएगा, वरना आपका जो पीलर थोड़ा बहुत काम करता है वो भी ख़राब हो जाएगा। आपको सिर्फ एक ही एक साइड से करना है, जैसे मैं कर रही हूँ, पहले ऊपर की तरफ फिर नीचे की तरफ। इसी तरह से आपको 10-15 से बार बार एक तरफ करना है और आप देखेंगे कि आपके पीलर की जो धार है ना बहुत ही अच्छे से शार्प हो जाएगी। जो बिल्कुल बेकार हो चुका था वो भी एकदम नए के जैसा काम करने लगेगा। यही काम आपको दोनों साइड से करना है, क्योंकि टू दोनों साइड से पीलर काम करता है। तो आप इस तरह से बस जब हम रब करें तब ध्यान रखिएगा एक ही साइड से आपको करना है। जैसे आप आगे की साइड कर रहे हैं तो आपको आगे की साइड ही करना है, और अगर आप पीछे की साइड कर रहे हैं तो आपको पीछे की साइड करना है। तो इस तरह से पीलर की धार काफ़ी अच्छे से तेज़ हो गई है। तो दूसरा, जैसे हमारे सबके घर में होते हैं चाकू भी होते हैं, किसी किसी के घर में हंसिया भी होते हैं। तो यहाँ पर मेरा हंसिया है, तो इस हंसिए को तेज़ करने के लिए भी बहुत ही आसान तरीका है। उसके लिए आप हंसिए को एक हाथ से पकड़ लीजिए और एक हाथ से ले लीजिए कप को अपने हाथ में, और उसके बाद आपको एक तरफ से आगे की तरफ और एक तरफ से हंसिए को पलट कर पीछे की तरफ करना है। यही प्रोसेस करना है। आप एक ही तरफ से दोनों तरफ रब करेंगे ना, जैसे हम आ, किसी ब्रश वगैरह को लगाते हैं या कपड़े वगैरह जब धोते हैं तो अपन दोनों साइड से हाथों को रब करते हैं, तो ऐसे नहीं करना है आपको। हमेशा जब भी आप किसी चीज़ पर धार लगा रहे हैं तो देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से धार एकदम आपको साफ दिखाई दे रही होगी, काफ़ी तेज़ हो गई है। और ये प्रोसेस आपको ज़्यादा नहीं, दो से चार, दस से बीस बार करना है, और उतने में ही आपका कितना भी बेकार हंसिया हो, चाकू हो या पीलर हो, सब कुछ एक कप की मदद से ही आप अपने घर पर ही एकदम तेज़ कर सकते हैं। आई होप आपको मेरा ये आइडिया ज़रूर पसंद आया होगा। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट आइडिया है मेरा बूंदी को लेकर। जो रायते वाली बूंदी होती है ना, कई बार हम लोग बड़ा पैकेट आ जाता है और वो यूज़ नहीं हो पाता है, या फिर हम कभी-कभी लेकर आते हैं और वो काफ़ी दिन का पुराना होता है, तो उसमें एक अजीब सी स्मेल आने लगती है, जिससे अगर हम रायता वगैरह बनाते हैं तो उसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, बच्चे बिल्कुल नहीं खाते हैं। तो आपको एक ईजी ट्रिक करनी है, आप जब भी रायते की बूंदी लेकर आएँ तो अगर आपके रायते की बूंदी में स्मेल नहीं भी आ रही है तब भी आप इस काम को कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, आपको लेना है एक चम्मच भर के नमक और एक पैकेट की बूंदी में आपको ये डाल देना है, और उसके बाद आपको ढक्कन लगाकर इसे अच्छे से शेक कर दीजिए और मिलाकर रख दीजिए। आप देखेंगे कि आपकी रायते की बूंदी ना कितने भी दिन तक रखी रहे, आपकी बूंदी में कोई भी बैड स्मेल नहीं आएगी।
बस ध्यान रखिए कि आपको ये अच्छे से नमक जो है ना पूरी बूंदी में मिला देना है, जिससे कि इसके पूरे जितनी भी हमारी बूंदी है इन पे अच्छे से नमक की कोटिंग हो जाए और नमक ना अपने अंदर इसकी जितनी भी बैड स्मेल होगी उसे सोख लेगा और आपकी रायते की बूंदी में अगर स्मेल आ भी गई है तो भी ख़त्म हो जाएगी और अगर आपकी नहीं आई है तो आएगी नहीं। तो इस तरह से आप ये छोटा सा काम है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट आइडिया है मेरा किचन टॉवल को लेकर। किचन टॉवल हम सबके घर में होती हैं, अगर नहीं भी होती हैं तो उसका भी एक ऑल्टरनेट होता है। लेकिन पहले मैं किचन टॉवल्स को हम क्या करेंगे कि हमें जो भी किचन टॉवल्स हैं उन सबको हमें करना है, करना है हल्का हल्का गीला। दोनों किचन टॉवल्स को अच्छे से गीला कर लीजिए। मैंने यहाँ पर एक कटोरी पानी लिया है और एक कटोरी पानी की मदद से मैं अपनी दोनों किचन टॉवल्स को गीला कर लूँगी। अब आप बोलेंगे इससे क्या होगा, इससे बहुत ज़्यादा काम वाली चीज़ है। गर्मियों में तो आपको ये काम रोज़ शाम को करना चाहिए और मैं तो बोलूँ डेली ही करना चाहिए, सुबह शाम दोनों टाइम। इससे ना आपका बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। तो यहाँ पर दोनों टॉवल्स मैंने अच्छे से गीली कर ली थी और करीबन एक कटोरी पानी इनमें लग गया है। उसके बाद आप टॉवल्स को फैला लीजिए और टॉवल्स को फैलाने के बाद में आपको क्या करना है, ये काम आप शाम को कीजिए। आपको लेनी है एक वाटर बॉटल और वाटर बॉटल को इस तरह से इसके इसमें रैप कर देना है, ठीक है। दोनों टॉवल्स में आप अपनी जो वाटर बॉटल हैं उन्हें रैप कर दीजिए। अब इनका क्या फ़ायदा होगा वो मैं आपको आगे बताऊंगी। लेकिन दूसरा, जैसे अगर आपको सिलाई वगैरह आती है तो आप इस तरह से बॉटल्स के कैप भी सिल सकती हैं। तो कवर सिल जाएंगे ना तो वो बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, उन्हें ले जाना कैरी करना बहुत आसान हो जाता है। लेकिन कवर को भी आपको कॉटन का ही बनाना चाहिए, प्योर कॉटन का कपड़ा होना चाहिए और उसके बाद आपको कवर को भी हल्का सा गीला कर देना है। मैं ये काम डेली शाम को कर देती हूँ, इससे हमारा बहुत ज़्यादा टाइम भी बच जाता है और हमारे लिए बहुत ज़्यादा सहूलियत भी हो जाती है। तो ये हमारी तीनों चीज़ें हो गई। अगर आपके पास टॉवल नहीं है, आपके पास जो बॉटल कवर है वो भी नहीं है, तो उसके ऑप्शन में आपको क्या करना है, उसके ऑप्शन में मैं चलिए इनको कवर्स को निकाल देती हूँ और कैप को भी इसको जो कवर है उसको भी निकाल देती हूँ। अब उसके ऑप्शन में आप ले लेंगे पिलो कवर्स। पिलो कवर्स हम सबके घर में होते हैं, ऐसा कोई घर नहीं है जहाँ पर पिलो कवर ना होते हों। तो आप कॉटन का पिलो कवर ले लीजिए, थोड़ा सा मोटा वाला जो कॉटन होता है, सिंथेटिक बिल्कुल मत लीजिएगा, सिंथेटिक काम नहीं करेगा। तो आप ये प्रोसेस अपने जो बॉटल के कवर बनाने के लिए मैं बोल रही हूँ वो आप इसमें कर सकते हैं। तो आप अपने जो पिलो कवर होता है उसमें रैप कर दीजिए। अब ये हमने सारे रैप कर लिए, अब इनको हमें रखना कहाँ है और किस लिए रखना है, चलिए वो देख लेते हैं। इन सबको लेकर आ गए हैं हम अपने फ्रिज में। अब फ्रिज में जब हम इस तरह से इनको बॉटल को कवर करके रखेंगे ना और हल्का सा गीला करके रखेंगे कपड़े में, तो उससे हमारा ये फ़ायदा होगा कि जैसे सुबह बच्चे ऑफिस स्कूल जा रहे हैं या फिर हस्बैंड ऑफिस जा रहे हैं या फिर कोई बाहर जा रहा है मार्केट वगैरह, तो आप इस तरह की जब पानी की बॉटल्स उनको साथ में रखेंगे ना तो इनका पानी बहुत देर तक ठंडा रहेगा, बिल्कुल भी गर्म नहीं होगा। और हमने पानी इसमें बहुत हल्का हल्का कपड़ा हमारा गीला है ना तो बाहर की जब गर्म हवा लगेगी तो हमारा पानी बहुत टाइम तक ठंडा रहने वाला है। और ये काम ना आप जैसे फ्रीज़र के जस्ट जो नीचे वाला पार्ट होता है वहाँ पे रखिएगा, जिससे कि हमारी ये बॉटल्स का पानी खूब बढ़िया तरीके से चिल्ड हो जाए।
तो आई होप आपको मेरा ये आइडिया ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट आइडिया है मेरा लाइटर को लेकर। लाइटर हम सबके घर में डेली इस्तेमाल होता है और दिन भर इस्तेमाल होता है, लेकिन कई बार क्या होता है कि ये कभी दूध में तो कभी पानी में तो कभी सब्जी में गिर जाता है। अब उस टाइम पर हम इसको कैसे गर्म करें, कैसे हम इसका पानी सुखाएं। अगर हम डायरेक्ट इसे गैस जलाकर ऑन करके रख देंगे तो ये जो लाइटर है वो ख़राब हो जाएगा। लेकिन मैंने यहाँ पर अभी खाना बनाया था तो मेरा जो गैस का फ्लेम है ये काफ़ी गर्म है और उस टाइम पर आप इसे रख दीजिए। तो इससे क्या होगा, इसे थोड़ी थोड़ी करके हीट मिलेगी और अंदर से ये ख़राब भी नहीं होगा और इसका जितना भी इसके अंदर मॉइस्चर होगा ना वो सारा सूख जाएगा। अब कई बार को कुछ लोग बोलते हैं कि आप लाइटर रखिए और गैस पे हल्का सा गर्म कर लीजिए, तो इस गलती को तो बिल्कुल मत कीजिएगा। जैसे गैस ऑन करते हैं ना हम, तो उस टाइम पर इसके अंदर ना प्लास्टिक होती है, वो प्लास्टिक मेल्ट होती है और प्लास्टिक मेल्ट हो जाएगी तो आपका लाइटर बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो गैस को ऑन गलती से भी नहीं करना आपको। जब भी आपकी गैस गर्म है या फिर तवा गर्म है उस टाइम पर आप इसे रख दीजिए और देखिए आप इसका बिल्कुल बढ़िया तरीके से मॉइस्चर सूख जाएगा। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट आइडिया है मेरा बर्तन साफ़ करने को लेकर। हम लोग बर्तन डेली साफ़ करते हैं, सुबह शाम दोपहर रात, कितनी बार बर्तन साफ़ होते हैं कुछ पता नहीं है। लेकिन क्या आपको पता है, जाने अनजाने हम इन बर्तनों में ना गंदगी भी रह जाती है और हमें दिखाई भी नहीं देती है। जैसे कि ये बर्तन जो डिज़ाइन वाले बर्तन होते हैं ना, उनमें क्या होता है, ये जो किनारी होती है इनमें हम कई बार जब डायरेक्ट बर्तनों में खाना गर्म कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किनारी किनारी में कितनी ज़्यादा कालापन जम गया है। अब इसको आप कितना भी रगड़िए स्क्रबर से नहीं साफ़ होता है। तो उस टाइम पर आप ले लीजिए कोई भी सेफ्टी पिन या फिर कोई नुकीली चीज़। नुकीली चीज़ कुछ भी हो सकती है, आपको कोई भी नुकीली चीज़ लेनी है और उसकी मदद से आपको इसकी किनारियों को साफ़ करना है, क्योंकि ये चीज़ ना ज़रूर करनी चाहिए। आज ही मैंने इसमें सब्ज़ी गर्म की थी, वो हल्की हल्की किनारी में जल गई थी, जिससे मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। मैं इसी तरीके से अपने सारे बर्तनों की किनारी साफ़ कर देती हूँ। जैसे कुछ बर्तन होते हैं, इस तरह के डिज़ाइन वाले बर्तन हो गए या फिर जो चाय वाली छन्नी होती है वो हो गई, उसकी किनारी में भी बहुत ज़्यादा गंदगी जम जाती है। तो इसी प्रोसेस से आपको छन्नी भी साफ़ करनी चाहिए। छन्नी को ना, क्योंकि जब हम छन्नी को भगोने में रखते हैं और उसके अंदर चाय की जो लेयर जम जाती है ना, और चाय हम लोग कई बार छानते हैं तो उसमें जो लेयर जम जाती है उसमें बैक्टीरिया भी हो जाते हैं अगर हम उसे अच्छे से साफ़ ना करें। तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर करिएगा, ध्यान दीजिएगा अपने बर्तनों पे, कहीं आपके बर्तनों में भी तो ये कालापन नहीं रह जाता है। तो इस प्रोसेस को आप अपना सकते हैं। आई होप आपको मेरे सभी आइडियाज़ पसंद आए होंगे। आइडियाज़ पसंद आए हों तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गाँव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको थैंक्स कर सकूँ। तो चलिए ऐसी अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।